दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए JMD news चैनल को और दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख पाए लेटेस्ट न्यूज वीडियोस सबसे पहले।
अरबपति आभूषण डिजाइनर नीरव मोदी का संकट और बढ़ता दिख रहा है। आयकर विभाग ने आज कर चोरी जांच के सिलसिले में अस्थायी रूप से हीरा कारोबारी और उनके परिवार की उनतीस संपत्तियां और 105 बैंक खातों को कुर्क कर दिया। वहीं इसी बीच खबरें यह है कि नीरव न्यूयॉर्क के एक होटल में है। इस सब के बीच नीरव मोदी न्यूयॉर्क के लग्जरी होटल के स्वीट में आराम फरमा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जेडब्ल्यू मैरियट के ऐसेस हाउस की 36 फ्लोर के स्वीट में है। हालांकि जब विदेश मंत्रालय के अधिकारियों से नीरव मोदी की लोकेशन के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमारे किसी भी अधिकारी के संपर्क में नहीं है। अब तक उनकी लोकेशन की जानकारी भी नहीं मिल पाई है। बैंक के चार अधिकारियों से की गई है पूछताछ। केंद्रीय जांच एजेंसियों सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने पंजाब नेशनल बैंक PNB में 11,400 करोड़ रुपए के घोटाले में नीरव मोदी और परिवार और उनके रिश्तेदार मेहुल चौकसी के खिलाफ छापेमारी का सिलसिला जारी रखा। छापेमारी के दौरान पाँच सौ उनचास करोड़ रुपए के आभूषण और जब्त करने का दावा किया गया है। वहीं पंजाब नेशनल बैंक के चार अधिकारियों से भी पूछताछ की गई है। सीबीआई ने नई प्राथमिकी दर्ज करने के बाद छह शहरों में 26 स्थानों पर चौकसी के गीतांजलि समूह की 18 भारतीय अनुषंगियों के ठिकानों पर छापेमारी की। इसी के साथ प्रवर्तन निदेशालय ने भी छापेमारी की कार्रवाई जारी रखते हुए पाँच सौ उनचास करोड़ रुपए के बहुमूल्य रत्न जब्त करने का दावा किया। यह मामला पंजाब नेशनल बैंक की मुंबई शाखा से जारी 143 साख पत्रों से संबंधित है। इन साख पत्रों के आधार पर धोखाधड़ीपूर्ण तरीके से चार हजार आठ सौ छियासी करोड़ रुपए जारी किए गए हैं।
तो दोस्तों, आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप हमारी आने वाली इसी प्रकार की नई रोचक खबरें और डेली न्यूज़ के अपडेट पा सकें।